हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज आपको हम बताएंगे कि बालों को नेचुरल तरीके से किस तरीके से बिना डाई के, बिना बड़ी बहुत ज़्यादा महंगी महंगी चीज़ों से, बिना महंगी डाइयों से किस तरीके से एक नेचुरल चीज़ों से अपने बाल बिल्कुल सिल्की और काले बना सकते हैं और घने मजबूत बना सकते हैं। तो दोस्तों, video पूरा एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं तो पूरी जानकारी से मिस हो जाएंगे, नहीं समझ पाएंगे। तो ये तेल आपको किस तरीके से बनाना है वो हम बताएंगे, क्योंकि दोस्तों मैं जो बताने जा रही हूँ वो सभी के घरों में उपलब्ध होती है, क्योंकि वो सभी के घरों में पाई जाती है। तो वहाँ पे बात करते हैं मेथी दाना की, क्योंकि दोस्तों सर्दियों में तो हम मेथी की सब्ज़ी बनाते हैं और जैसे वैसे सीज़न में हम मेथी का वैसे भी बहुत ज़्यादा उपयोग में लिया जाता है, क्योंकि मेथी के सर्दियों में लड्डू बनाए जाते हैं, इसकी सब्ज़ी भी बनती है, वैसे भी हम इसको पीस के यूज में लेते हैं, कई सब्जियों में भी ये डलती है। तो मेथी सभी के घरों में मिल जाती है। तो मेथी के अनंत गिनत फ़ायदे हैं दोस्तों, मैं जितने इसके फ़ायदे बताऊंगी ना आपको उतने इसके फ़ायदे कम लगेंगे, क्योंकि दोस्तों मेथी हमारे एक शरीर के लिए बहुत ज़्यादा सुंदरता बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो दोस्तों इसको आपको कलर साफ करना है तब भी इसको ले सकते हैं, वज़न घटाना है तब भी ले सकते हैं, अगर आपकी हड्डियां कमज़ोर है, हड्डियों में दर्द है तब भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है हमारे शरीर के लिए, इतनी ज़्यादा फ़ायदा करती है, इतनी सारी बीमारियों को ख़त्म कर देती है ना कि आपको पता ही नहीं चलता है कि कौन सी बीमारी इसको खाने से ख़त्म हो चुकी है। तो हम अब बात करते हैं बालों के लिए। बालों को ये इतना ज़्यादा अच्छा मजबूत घना बनाती है ना मेथी, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा चिकनाहट होता है मेथी के अंदर। जैसे आप इसको भिगो देंगे, हल्का से इसको पीसेंगे ना तो इतनी चिकनी होती है, ये बहुत ज़्यादा चिकनी होती है, तो उससे आपके बाल भी बहुत ज़्यादा चिकने शाइनिंग वाले हो जाएंगे, बिल्कुल सिल्की बाल हो जाएंगे। तो आपको महंगे महंगे कंडीशनर भी, शैम्पू कंडीशनर भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो आप बाल सिल्की करने के लिए इसका सेवन करते होंगे उसकी आपको आपको ज़रूरत अब नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि ऐसी एक चीज़ हम बता रहे हैं जिससे आपके बाल भी सिल्की होंगे, बाल काले भी होंगे, बाल मजबूत भी होंगे। क्योंकि दोस्तों आज के सीज़न में सभी के बाल टूटने की बहुत ज़्यादा समस्या चल रही है, और दोस्तों बाल पकने की तो समस्या की आप छोटे बच्चे से लेके बड़े तक की समस्या हो चुकी है, क्योंकि आज के टाइम में सभी के बाल क्योंकि खान पीन के कारण भी हो चुका है, तो आजकल के तो सभी के बाल स्टार्ट हो गए हैं पकना। तो दोस्तों जो मैं तरीका बता रही हूँ मेथी का तेल को आपको किस तरीके से यूज में लेना है, वो तरीका आप अपनाएंगे तो अपने बालों के लिए सेफ्टी रहेगी, अपने बाल काले रहेंगे। और हम दूसरी चीज़ का उपयोग करते हैं खड़ी पत्ता। खड़ी पत्ता मैंने सूखा वाला लिया है, आप ताज़ा भी ले सकते हैं, जैसे आपके पास में जो खड़ी पत्ते हैं वो उस टाइप के ले सकते हैं। तो खड़ी पत्ते भी हमारे बालों के लिए नई ज़िंदगी देने वाले होते हैं, क्योंकि दोस्तों ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। इसको सुबह सुबह आप खाली पेट वैसे भी खा सकते हैं।
इसका तेल भी तैयार कर सकते हैं, इसका पाउडर बना करके मेहंदी में भी आप लगा सकते हैं। इसके भी कई उपयोग हैं लगाने के और कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं ना, मैं आपको बता नहीं सकती। दोस्तों यहाँ पे मैंने एक बड़ा वाला बाउल लिया है, भगोनी ली है और इसको मैंने गैस के ऊपर रख दिया है। इसमें हम डालेंगे आधा गिलास पानी का। तो मैंने दोस्तों आधा गिलास पानी के इसके अंदर डाल दिया है। तो गैस मैंने ऑन कर दिए, तो पानी को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने खड़ी पत्ते भी जो लिए थे वो भी मैंने डाल दिए हैं। आप खड़ी पत्ते कैसे भी ले सकते हैं, जैसे आपके पास में सूखे हैं तो सूखे भी यूज में ले सकते हैं, और जैसे आपके पास में खड़ी पत्ते का पेड़ है तो आप वो तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ताज़ा खड़ी पत्ते की तो बात ही क्या है। तो यहाँ पे मैंने इसको खड़ी पत्ते को डाल दिया है। आप इसका पाउडर भी सुखा करके बना सकते हैं बालों के लिए। तो हल्का इसको गर्म होने देते हैं। यहाँ पे जो मैंने मेथी ली थी, मेथी भी मैंने डाल दी है, देख सकते हैं। तो मैं एक चीज़ और आपको बता रही हूँ कि दोस्तों आप जब ये तैयार करें तेल इसका, तो मेथी को आप पहले से भी भिगो के रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों भिगोने से भी ये फूल जाती है जल्दी, तो उससे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा आपको। अगर आप नहीं भिगोए हैं तो इस तरीके से इसको उबाल सकते हैं, क्योंकि जो मेथी का जो रस होता है ना, वो हमारा पूरा तरीके से हमें चाहिए। क्योंकि देख सकते हैं दोस्तों इसका जो कलर है पूरी तरीके से ब्लैक, काला, जो पीला पीला है, पीला हो चुका है। तो मेथी का पीला ही कलर होता है, तो पीला कलर कितना ज़्यादा हो चुका है। तो अगर आप पहले से भिगो देंगे तो और भी ज़्यादा कलर आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं 3 से 4 मिनट के लिए तो हम इसको लगभग पकाएंगे। तो ये अच्छे से पक चुकी है, इसका कलर पूरी तरीके से निकल चुका है। देख सकते हैं जो प्रोटीन इसके अंदर थे दोनों की, दोनों ही चीज़ों के, खड़ी पत्ते के और मेथी के। तो अब हमें क्या करना है, इसको हल्का सा ठंडा करना है। यहाँ पे मैंने लिए एक कटोरी, तो कटोरी में हम सबसे पहले इसको लेंगे छान के। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इसको छान लिया है, देख सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, इसमें डालना है हमें तेल, क्योंकि हमें इसका तेल तैयार करना था। तो इसमें हम तेल डालेंगे। तो तेल आप किस चीज़ का डालेंगे, आपके पास में जैसे कोकोनट ऑयल होता है, सरसों का होता है, तो मैंने सरसों का लिया, क्योंकि सबसे बेस्ट जो घर की सरसों का तेल होता है ना, सबसे बेस्ट होता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है।
तो इस तरीके से मैंने इसको मिला लिया है। तो ये हमारा तेल बनके तैयार हो चुका है। तो दोस्ती एक हफ्ते का तेल बनके तैयार हो चुका है। एक हफ्ते से पहले बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। तो हफ्ते में आपको दो से तीन बार तो ज़रूर कंटिन्यू लगाना ही है इसको। तो आप देखेंगे दोस्तों कुछ ही दिनों में आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट इसका मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये नेचुरल चीज़ है। और एक चीज़ और मैं बता देती हूँ कि आप मेथी को जैसे पहले से भिगो करके बॉईल करके और उसको पीस करके छान करके लगाएंगे तब भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। जो आपको जैसे मेथी को डायरेक्ट पीस करके भिगो करके और फिर लगाएंगे तब भी अच्छा रहेगा। और मेथी का तेल बन इस तरीके से तेल दो चीज़ों का तेल बनाते हैं तब भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो जो आपको इजी लगे, बेस्ट लगे, वही काम कीजिए। तो दोस्तों इसका ज़रूर फ़ायदा उठाइए। तो दोस्तों video अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना।